पिछले पार्ट के एंड सीन में हमने देखा कि वो आदमी एक दूसरे कमरे में पहुंच जाता है जहां पर एक खूबसूरत लड़की लेटी हुई थी। वो उसे उठाने की कोशिश करता है। अब जैसे ही उसकी आंखें खुलती हैं वो चिल्लाने लगती है। तो चलो ठरकियों, अब देखते हैं कि आगे इस मूवी में क्या होने वाला है। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने फर्स्ट पार्ट देख लिया है तो थैंक यू सो मच. अगर नहीं देखा तो जल्दी से जाके देख लो, तभी आपको ये पार्ट समझ आएगा। हम लोग देखते हैं कि वो आदमी किसी तरह से उस डरी हुई लड़की से कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहा था, पर वो लड़की तो उसकी बात मानने को तैयार ही नहीं थी। वो दूसरे कमरे में जाके छुप जाती है। अब वो आदमी उस लड़की को वापस बुला के लाता, इतनी उसके अंदर जान नहीं थी, तो वो वहीं पे उस ताबूत में जाके लेट जाता है। अब आधी रात हो रही थी और वो लड़की डर जाती है और वो उसी आदमी के पास आके बैठ जाती है। वो उसे छैनी हथौड़े पकड़ाती है और कहती है कि हमें यहाँ से बाहर निकलना ही होगा। अब खाली पेट और थके हुए शरीर से उस आदमी ने पहले ही एक गड्ढा बना दिया था। अब उसके अंदर इतनी जान नहीं थी कि वो खाली पेट और इस थके हुए शरीर से एक और गड्ढा बना सके, पर वो कोशिश करता है लेकिन उससे नहीं होता। अब वो दूसरी लड़की गड्ढा खोदने की कोशिश करती है जिससे कि उसी के हाथ में लग जाती है। यानी ये गड्ढा खोदना भी बहुत ही ज़्यादा टेढ़ी खीर हो गई थी इन लोगों के लिए, वो भी खाली पेट। अब हम लोग उस लड़की को देखते हैं जिसको बहुत ज़ोर से वॉशरूम आए थे और वो दूसरे कमरे में जाते हैं करने के लिए। अब किसी तरह से वो आदमी अपनी हिम्मत जुटाकर उस लड़की को रोकता है और कहता है कि हमें सरवाइव करने के लिए अपने ही मूत को पीना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे उनके पास पानी नहीं था और उस आदमी को सच में प्यास भी लगी थी। तो वो लड़की उसमें उसके लिए पेशाब करती है और उस आदमी को वो जूता पकड़ा देती है, जिसके बाद वो आदमी उसे पीने लगता है। साथ ही साथ अब उस लड़की को भी पता पड़ जाता है कि सरवाइव करने के लिए हम दोनों को यहाँ पे ये सब भी करना पड़ेगा। पेशाब पीने के साथ साथ उस लड़की को कीड़े खाना भी सिखाया जाता है, क्योंकि वहाँ पर उन लोगों को सरवाइव करना था तो ये सब करना होगा। पर लेकिन वो लड़की सबसे मना कर देती है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा घिनौना काम था। अब हम फिर से यहाँ पे उसी आदमी को देखते हैं जो कि दीवार में गड्ढा कर रहा होता है। अब ये सब करते करते वो पूरी तरह से एग्जॉस्ट हो जाता है और वो नाइजीरियन लड़की उसको मोटिवेट करने के लिए उसके लिए एक गाना गाती है। अब मोटिवेट होने के बाद हमारा जो बियर ग्रिल्स की छठी औलाद फिर से मोटिवेट हो जाता है और फिर से गड्ढा खोदने लगता है। अब ये करते करते उसके हाथ में बहुत ही बुरी तरह से हथौड़ा लग जाता है, जिसके बाद वो लड़की अपने सिर का कपड़ा उतार के उस लड़की के हाथ पे बांध देती है। ये लोग काम कर रहे होते हैं तभी इन्हें एक आवाज़ आती है उस ताले के खुलने की। ये लोग उसके पास जाकर देखते हैं कि वो तो खोला ही नहीं है, उसमें से एक आवाज़ आई है। अब इन लोगों को रियलाइज़ होता है कि जब तक हम लोग अपनी पीठ फेर के इस ताले से खड़े रहेंगे तो ये ताला धीरे धीरे खुलता रहेगा। तो ये लोग इसी तकनीक को आजमाते हुए उस ताले के पास जाते हैं अपनी पीठ फेर के और किसी तरह से वो ताला खुल जाता है। अब ये लोग दूसरे कमरे में पहुंच जाते हैं, लेकिन बदकिस्मती से वो दूसरा कमरा भी इसी कमरे की तरह होता है और इस कमरे में भी एक कब्र थी, जो कि पहले कमरे में एक ताबूत था तो इस कमरे में एक कब्र थी। अब इन लोगों के पास सिर्फ एक ही ऑप्शन रह गया था। ये लोग सोच रहे थे कि इस कब्र में से एक सुरंग खोदें, तो ये लोग दूसरे कमरे से अपने हथियार लाते हैं। अब जब ये लोग खोदते रहते हैं तो इन्हें लगता है कि क्या पता ये कमरा भी ऐसे खुल जाए जैसा पिछला खुला था, यानी कि अगर हम इसकी तरफ पीठ करके रखेंगे तो शायद ये कमरा खुल जाए, लेकिन ऐसा नहीं होता। अब काम करते करते यहाँ पर उस आदमी को बेहोशी आ जाती है। वो बेहोश हो जाता है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट था, उसने तीन दिनों से नहीं खाया था कुछ भी। अब इन लोगों की यहाँ पे हालत इतनी ज़्यादा एक्सट्रीम हो गई थी कि ये लोग एक दूसरे को मारने मरने पे उतावले हो गए थे। पर यहाँ पर किसी तरह से वो आदमी अपने ऊपर कंट्रोल कर लेता है, क्योंकि अब उसे समझ में आने लगा था कि यहाँ का जो ओनर था, जिन्होंने यहाँ पे इनको डाला था, वो ये चाहते थे कि इन दोनों में से कोई एक ना एक अपनी जान दे दे। वहाँ पर हमने जो पिछले कमरे में कब्र देखी और जो ताबूत देखा, वो इन दोनों में से किसी एक के लिए ही बना हुआ था। पर ये लोग एक दूसरे को मारना नहीं चाहते थे, बल्कि यहाँ पे कुछ अपोजिट ही था। वो जो आदमी था वो उस लड़की को मारना नहीं चाहता था, वो चाहता था कि वो खुद मर जाए। और कुछ ऐसा ही उस आदमी के साथ अब होने लगा था। धीरे धीरे वो अपनी कॉन्शियसनेस को खो रहा था, यानी कि वो मौत के करीब जा रहा था। अब देखते देखते शाम हो जाती है और वो आदमी अभी भी अपनी बेहोशी से नहीं उठा था। वो लड़की भी अब रोने लगी थी उसे देखते देखते। तब यहाँ पे उस लड़की को एक प्लान आता है कि जैसे ही आधी रात हो जाएगी तो वो लड़की अपने कपड़े उतारने लगती है और साथ ही साथ उस लड़के के भी कपड़े उतारने लगती है, क्योंकि उसे पता था कि आदमी को क्या चाहिए होता है। अब वो जैसे ही ये सब करना स्टार्ट करती है, वो आदमी अपनी बेहोशी की हालत में बाहर आ जाता है और वो उस लड़की को ही देखने लगता है। अब आधी रात में जब उसकी आंखें खुलती हैं तो देखता है कि वो लड़की उसी के साथ सो रही है। अब वो आदमी किसी तरह से अपनी हिम्मत को बटोर के दूसरे कमरे में जाता है, जहाँ से वो एक कपड़ा लेकर आता है। कपड़े से वो आदमी उस लड़की को ढक देता है ताकि उसे रात को ठंड ना लगे, और फिर वो खुद भी सो जाता है। अब वो आदमी धीरे धीरे सोने जा ही रहा था, तभी इन्हें फिर से आवाज़ आती है उस ताले में से, और ये लोग फिर से उसी टेक्निक का यूज़ करते हैं कि अपनी पीठ दिखा के उस ताले की तरफ जाएंगे, लेकिन उस आदमी में बिल्कुल भी जान नहीं थी ऐसा करने की। तो वो लड़की उस आदमी को अपने कंधे पे उठा के उसे अपनी साथ साथ लेके चलती है और फाइनली वो गेट खुल जाता है। और जैसे वो गेट खुलता है, ये गेट एक इतनी खूबसूरत जगह पे खुला था जो कि स्वर्ग से कम नहीं थी। और फाइनली ये दोनों उस गेट से बाहर आ जाते हैं। और दोस्तों यही दिखाते हुए ये मूवी यहीं पे ख़त्म हो जाती है। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thanks for watching and फिर मिलते हैं एक और नई एक्सप्लेनेशन वीडियो के साथ।